Students, I hope you all are fine at your home. I am from JVM school and I will teach you science subject. Part first हम प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम पार्ट सेकंड पे आते हैं। पार्ट सेकंड का टॉपिक है हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होता है, इसके टाइप्स क्या होते हैं, इसका काम क्या होता है, ये सब हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। Some plants do not contain chlorophyll so they can not prepare their food for themselves. ऐसे प्लांट जिनके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होता है वो अपना फूड खुद बन, नहीं बना पाते हैं। These are plants such as fungi and bacteria. ऐसे प्लांट्स को हम क्या बोलते हैं, फंगी और बैक्टीरिया बोलते हैं। They depend directly और indirectly of green, green plants and these mode of nutrition is called heterotrophic nutrition. ऐसे प्लांट्स जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पूरी तरह से ग्रीन प्लांट पे डिपेंड होते हैं, ऐसे न्यूट्रिशन को हम बोलते हैं हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन और ऐसे प्लांट्स को हम बोलते हैं heterotrophs. They also some plants which can prepare their food but depends on the plant for their requirement. ऐसे प्लांट्स भी होते हैं बेटा जो अपने फूड खुद बनाते हैं, बट क्या होता है कि वो बनाते तो खुद है बट उनको उनकी uh, पा, पा, प्लांट पार्ट में कोई सा पार्ट चाहिए होता है जिसकी वजह से वो अपना जो प्लांट पार्ट होता है उसको डेवलप कर पाते हैं। We learn about this kind of plants in their in this chapter. और ऐसे प्लांट्स के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे और उसके कुछ टाइप्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे। और हेट्रोट्रॉपिक प्लांट के भी बहुत सारे टाइप होते हैं जैसे कि पैरासाइटिक, सेप्रोफाइटिक, कार्निवोरस प्लांट और सिम्बायोटिक प्लांट। तो हमारा फर्स्ट है parasitic plant. Parasitic lives in one or more another living organisms and derives its food from them. Parasitic plant क्या होते हैं, दूसरे प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए और स्पेशली ये काय पे डिपेंड करते हैं, होस्ट प्लांट पे डिपेंड करते हैं। अब क्या होता है host plant, usually parasitic plant developed special roots which penetrate into the tissue of the host plant. Mostly जो भी पैरासाइटिक प्लांट होते हैं वो क्या करते हैं, उनके अंदर एक स्पेशल रूट्स होता है जो कि होस्ट प्लांट को डेवलप करते हैं और उसी पे वो लोग uh, पूरी तरह से अपने खाने के लिए डिपेंड होते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल दे रखा है कस्कुटा और dodder. Cuscuta dodder is a parasitic plant uh, that cannot photo uh, that cannot photosynthesis at all. Its leaves are uh, reduced और टीनी uh, ब्राउन स्केल्स. Uh, अब ये क्या होता है ना बेटा, कस्कुटा और डोडर क्या होते हैं, इनके अंदर फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं होती है। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस क्या होती है, all green plant make their own food with the help of photosynthesis. सारे ग्रीन प्लांट क्या करते हैं, अपना खाना खुद ब, uh, खुद बनाते हैं, बट किसकी मदद से, क्लोरोफिल और वाटर और हवा की मदद से। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस बोलते हैं। और ये जो दोनों प्लांट्स होते हैं ये फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं करते, इसीलिए ये दूसरे प्लांट पे डिपेंड करते हैं। Since it has no chlorophyll it obtains all its food from the green plants it grows on.
और बेटा ये जो प्लांट्स होते हैं ये क्या होते हैं, इसके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होता है, इसीलिए दूसरे प्लांट पे क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। It seems twins and around the host producing suckers and haustoria invade host and steal its food. Once the parasitic plant get attached to the host plant it loses its root system. और बेटा क्या होता है, अगर एक बार पैरासाइटिक प्लांट होस्ट प्लांट से अपनी रूट को अटैच कर लेता है, आ, मतलब अगर इसका प्लांट होस्ट प्लांट से अटैच हो जाता है तो ये अपनी रूट को क्या कर देता है, लॉस कर लेता है, मतलब खो देता है। आप मिस्टोल्टोय, मिस्टोल्टोय भी क्या होता है, एक तरह का प्लांट ही होता है। मिसलीटॉय, मिसलीटॉय ये ऐसा प्लांट होता है जो कि, अब इसकी क्या क्या विशेषता होती है हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। Mistletoe is another parasite that steals water and minerals from the host tree. ये भी एक एक ही ऐसा, ये भी एक ऐसा प्लांट है जो कि दूसरे प्लांट पे डिपेंड करता है, मतलब कि होस्ट प्लांट पे डिपेंड करता है अपना आगे आ, मतलब बढ़ने के लिए, मतलब ग्रो होने के लिए। नेक्स्ट टॉपिक अपने को दे रखा है बेटा saprophytic plant. Saprophytic plant feed on dead on dead and rotting plant. Saprophytic plant feed on dead and rotting plant. They grow in places with lots of rotting leaves. Saprophytic plant जो होता है ना वो क्या होता है, डेड एंड रोटिंग मटेरियल से बनता है। डेड एंड रोटिंग मटेरियल ही आ, उसी से इसका खाना क्या होता है बनता, मतलब खाने का फॉर्मेशन होता है। और they grow in place which lots of rotting leaves, और ये वहीं पे ग्रो होता है जहाँ पे बहुत सारी रोटिंग लीव्स होती है। Saprophytic plants are usually whitish. Saprophytic plant generally white colour का होता है। These plant have no green leaves, और इस प्लांट में एक भी ग्रीन लीव्स नहीं होती है। Often they do not have leaves at all. इसके, इसमें और क्या होता है, इसमें लीव्स ही नहीं होती है। देखो यहाँ पे पिक्चर भी दिख रहा है। Saprophytes can not manufacture their food by photosynthesis. Saprophyte अपना खाना फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस से नहीं बनाते। They derive their food with dead and decaying plants and animal part. अब ये अपना खाना किससे बनाता है, डेड एंड डिकेइंग, मतलब जो मरे हुए प्लांट्स और एनिमल होते हैं वही ये खाता है, जैसे कि मशरूम, मोल्ड्स। पिक्चर दिख रहा है, इसमें एक भी ग्रीन लीव्स नहीं है। Mushroom, mould, some, some type of fungis are bacteria and the common saprophytes. और मशरूम, मोल्ड्स, uh, ये क्या है, कॉमन एग्जाम्पल है किसका, सेप्रो, सेप्रोफाइट्स प्लांट्स का। These non green plants first increase, release digestive juices which act on the dead and decaying matter, covering it into simple sugar and absorb by saprophytes. ये क्या होते हैं, पूरी तरह से डेड एंड डिकेइंग पे, uh, रिस्पॉन्सिबल होते हैं और उन्हीं से ये अपना खाना बनाते हैं और उन्हीं को ये खाते हैं। जैसे कि कोई मरा हुआ प्लांट और एनिमल है उन्हीं को ये खाते हैं। और इनके कुछ एग्जाम्पल्स हमें बहुत अच्छे से दे रखे हैं इसमें, मशरूम और मोल्ड्स। और ये क्या होते हैं, बिल्कुल नॉन ग्रीन प्लांट होते हैं, इसमें एक भी ग्रीन लीव्स नहीं होती है।
बाकी का हमारा नेक्स्ट पार्ट है कार्निवोरस प्लांट्स, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, मतलब पार्ट थर्ड में पढ़ेंगे। तो आज हमने क्या पढ़ा, हेट्रोट्रोपिक प्लांट पढ़ा। हेट्रोट्रोपिक प्लांट में हमने एक तो पैरासाइटिक प्लांट पढ़ा और एक सेप्रोफाइटिक प्लांट पढ़ा। बाकी का हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे पार्ट थर्ड में। Okay, thank you.